कैसे हो आप सब लोग and welcome back to your own. So दोस्तों, आज हमने मार्केट पे एक बहुत ज़बरदस्त सेलिंग देखी है और जो मार्केट में जो इतनी तेज़ी से जो गिरावट आई थी उसके पीछे का हमने रीज़न आप लोगों को पहले से ही बता दिया था कि एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल का ब्रेकआउट ब्रेकडाउन हुआ था पर्टिकुलर निफ्टी bank nifty के अंदर और हमने देखा था जिस कैंडल ने ब्रेकडाउन करा था उसके नीचे दूसरी कैंडल ने क्लोजिंग कर दी थी। अब हमने 12 मई को जो देखा था कि जो एक बहुत ज़्यादा ह्यूज गैप अप आया था मार्केट पे, जो हमने देखा था कि मोदी जी जो ये 20 लाख करोड़ का पैकेज लेकर आया, उसकी वजह से जो हमने गैप अप देखा था वहीं एग्जैक्ट गैप अप से हमने मार्केट पे एक सेल ऑफ देखा। सेल ऑफ देखने के बाद जो ये गैप बन गया था उस गैप को फिल करना था, तो आज मार्केट को नीचे आना था वो गैप को फिल करने के लिए। निफ्टी फिल करने के बाद भी नीचे चला गया और bank nifty ने अभी तक गैप को फिल नहीं करा। एक सौ दो सौ पॉइंट का जो भी गैप है वो अभी भी मेंटेन है। सो निफ्टी bank nifty के मुकाबले ज़्यादा वीक हो चुका है। तो गाइज अभी भी मार्केट वीक है, मार्केट का स्ट्रक्चर बदल चुका है। अब मार्केट में आप लोगों को सेल ऑन राइज ही करना होगा। जब भी मार्केट आपको ऊपर मिलती है कुछ पॉइंट्स आप लोग मार्केट को सेल कर सकते हो, मार्केट आपको डेफिनेटली प्रॉफिट कमा के देगी। आप देख रहे होंगे कि मार्केट बहुत टाइम से ऊपर बढ़ रही है, कोशिश कर रही है ऊपर बढ़ने की, और हम देख रहे थे कि अब जो पर्टिकुलर Stocks थे जो बहुत गिरावट में आ गए थे वो अपनी गिरावट का कुछ परसेंट रिकवर कर चुके थे। अब जब वो रिकवर कर चुके थे, अब मार्केट दोबारा गिरना शुरू हो गई है, तो वहां से वो दोबारा फिसलना शुरू हो गया है। तो अब यहाँ पर हम दोबारा सेलिंग्स देख सकते हैं। तो कल की मार्केट में क्या करना है, कल की मार्केट में कैसे ट्रेड करना है, निफ्टी bank nifty के क्या टारगेट होंगे, सेल करके चलना है, बाय करके चलना है और कौन सा ऑप्शन में ट्रेड करना है, वो सारी चीज़ आपको इस चैनल के थ्रू बताई जाएगी, इस वीडियो के थ्रू बताई जाएगी। गाइज ये पांच Stocks हैं जो आप कल के सेशन में ट्रेड कर सकते हैं। उससे पहले गाइज मेरे पास बहुत सी क्वेरीज आ रही है कि आप हमें दोबारा अपना जो आपने जो ऑनलाइन बैच स्टार्ट करा है वो ऑनलाइन बैच का हमें फॉर्म बताइए, हमें मेल क्वेरीज करिए, मेल के अंदर जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स, जो भी आपकी सारी चीज़ें हैं वो हमें बताइए, हम वो लेना चाहते हैं। बट गाइस अब मुझे वो स्टार्ट करे हुए तीन दिन हो चुके हैं। लाइव मार्केट पे मैं उन सब लोगों को पढ़ा रहा हूँ, सब उन लोगों को बताता हूँ कि यहाँ पर आप जैसे कि आज की बात करें तो आज मैंने लाइव मार्केट में अपने व्यूअर्स को भी बताया था और अपने क्लाइंट्स को भी कि 19,300 पे शॉर्ट करिए और 19,000 के आसपास का टारगेट होगा। सो गाइस अप्रॉक्सीमेटली वही आया। पुट ऑप्शन हम लोगों ने दी थी 160 के अराउंड, जो कि 260 के आसपास हो गई थी। सो, हम लाइव मार्केट पर जब हम लोगों को सिखाते हैं, पर्टिकुलर लाइव चार्ट्स पे सिखाते हैं, तो वहाँ पर उन लोगों की अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अब वो लोग सेटिस्फाई हैं जिस तरीके से वो लोग बता रहे हैं, वो लोग को समझ आ रहा है हल्के हल्के। तो गाइस बेसिकली जो दो हमने मेन लेक्चर्स पढ़ाए हैं, जो दो क्लासेस हम लोगों ने मेन ली हैं शुरुआत की, वो उसके बेसिस पे ही आने वाली जो क्लासेस हैं वो चलेंगी, क्योंकि वो जो दो मेन क्लासेस हम लोगों ने पढ़ाई हैं शुरुआत की वो ही बेस है। और अगर वो बेस आप लोगों को समझ में नहीं आ पाया तो मार्केट पे आप लोगों के लिए ट्रेड करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। अगर आपको वो बेसिक चीज़ आ गई तो उससे आप सारी चीज़ें सीख जाएंगे, आप सारे ट्रेंड सीख जाएंगे, आप सारे पैटर्न्स बनाना सीख जाएंगे और आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। सो गाइस जब तक ये मैं कोर्स लोगों को पढ़ा रहा हूँ तब तक तो मैं नए लोगों को ऐड नहीं कर सकता। और हम लोगों ने आपको पहले भी कहा था कि अगर आप लोग सीखना चाहते हैं तो वो फॉर्म फिल कर दीजिएगा।
बट फॉर्म की डेट कब की निकल चुकी है तो अब आप लोग पेशेंस रखिए। अगर आपने पहले फिल नहीं करा तो अब आप लोगों को पेशेंस रखना पड़ेगा। और जो लोगों ने फिल करा है, जो लोग नहीं आ रहे हैं उसके बाद भी, सो गाइज वो उनका लॉस है। पर हमारे साथ जो जुड़े हुए हैं, जो 20-25 लोग जुड़े हुए हैं, जिनका हमने व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है, जहाँ पर हम पर्टिकुलर Stocks का डिस्कशन करते हैं और वहाँ पर और भी सीखते हैं, वो पर्टिकुलर जो 20-25 लोग हैं वो ही हैं जो आगे फ्यूचर में पर्टिकुलर मार्केट को समझ पाएंगे और सीख पाएंगे, क्योंकि वो पेशेंस के साथ काम कर रहे हैं। अगर मैं 3 घंटे उन्हें सिखा रहा हूँ तो वो 3 घंटे सीख रहे हैं, मैं 4 घंटे सिखा रहा हूँ तो वो 4 घंटे लाइव मार्केट में सीख रहे हैं। सो वो है जो पर्टिकुलर हमसे भी ऊपर निकल जाएंगे और हमसे भी अच्छे निकल जाएंगे। जैसे जैसे मैं उन्हें पढ़ा रहा हूँ तो मेरी नॉलेज भी गेन हो रही है और उनके साथ उनकी भी नॉलेज गेन हो रही है। जैसे वो प्रैक्टिस करेंगे वो पर्टिकुलरली मेरे से भी ऊपर निकल जाएंगे। सो गाइस ज़्यादा वेट नहीं करते, ज़्यादा बातें नहीं करते। जो लोग मिस कर चुके हैं वो उनका लॉस है, जो हमारे साथ हैं वो उनका फ़ायदा। 5 Stocks हैं जिसमें से सबसे पहला है Bharti Airtel, बाय करने की सलाह है, अबव 542 के बाय करना है। पर्टिकुलर एक हम कह सकते हैं बुलिश बैट पैटर्न बना है और आप लोगों को पता होगा कि मैंने Bharti Airtel आप लोगों को पहले भी दिया था कि ये, ये फ्लैग पैटर्न का इसका ब्रेकआउट था। ब्रेकआउट देने के बाद इसके टारगेट्स हिट हो गए थे, वो दोबारा नीचे आया और फ्लैग पैटर्न का जो रेजिस्टेंस लेवल था, जो कि सप्लाई लेवल था, अब वो उसका डिमांड जोन बन चुका है। तो वहां से वो दोबारा रिट्रेस ले रहा है और वहां पर एक पर्टिकुलर एक हैमर कैंडल हमें बनते हुए देखने को मिली है। तो 542 के ऊपर निकलता है तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वहां से 10 रुपए की intraday में मूवमेंट आराम से दे देगा। 535 का stop loss मेंटेन करके रखिए। GRASIM सेल करने की सलाह दी जाएगी गाइस आप लोगों को। GRASIM के अंदर 510 का नीचे आप लोगों को शॉर्ट करना है। 501, 492 तक के टारगेट्स हम देख सकते हैं। बेसिकली ये मैंने डिमांड और सप्लाई जोन के बेसिस पे ही आप लोगों को ये स्टॉक दिया है और यहाँ पर मुझे लगता है कि यहाँ पर एक गिरावट आ सकती है। तो 501, 492 का टारगेट है, stop loss आपको 518 का मेंटेन करके रखना है। AXIS BANK की बात करते हैं गाइस, तो AXIS BANK पहले से ही एक राइजिंग अप ट्रेंड में चल रहा, एक राइजिंग चैनल में चल रहा था, शॉर्ट टर्म पे एक राइजिंग चैनल में था। वो ब्रेक करने के बाद नीचे आया, नीचे आने के बाद एक दोबारा रेंज के अंदर आ चुका है। अब दोबारा रेंज का ब्रेकआउट ब्रेकडाउन आज के सेशन पे दे चुका है और उसके नीचे दो दिन दो टाइम क्लोज हो चुका है। तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पर अगर आप 398 के नीचे शॉर्ट करेंगे तो हमें लगता है कि 393, 387 तक के टारगेट्स AXIS BANK कल दिखा सकता है। बहुत गिरने के बाद थोड़ी एक अप मूव देगा, तो वेट करिए कि जब तक लेवल के नीचे नहीं आता तब तक शॉर्ट मत करिएगा। Stop loss 404.5 का आपको मेंटेन करके रखना पड़ेगा। ADANI PORTS, ADANI PORTS sell करने की सलाह दी जाएगी। ADANI PORTS में सेल करने की सलाह इसलिए दी जाएगी क्योंकि गाइस एक सिमेट्रिकल ट्रायंगुलर पैटर्न का ब्रेकडाउन देखने को मिला है, उसके नीचे सस्टेन कर रहा है। सो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ से 313, 317 तक के टारगेट्स भी ये दिखा सकता है। और यहाँ पर आप लोगों को जो stop loss मेंटेन करके चलना है वो 302, no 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 sorry, Adani port के अंदर नहीं था वो पैटर्न, वो AXIS BANK के अंदर नहीं, सॉरी एक सेकेंड वेट करिए। ADANI PORT जो है, ADANI PORT पे बाय बनता है। ADANI PORT पे सिमेट्रिकल ट्रायंगुलर पैटर्न का ब्रेकआउट देखने को मिला है और दो बार उस कैंडल दो दिन तक उसके ऊपर सस्टेन करा है। और गाइस ये सेल नहीं है, यहाँ पर ये बाय है ADANI PORTS, तो ध्यान रखिएगा।
बाय करके चलना है थ्री थर्टीन, थ्री सेवनटीन तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। 302 का stop loss मेंटेन करके रखना है। और एक गैप आया था, वो गैप को फिल नहीं करा, तो वो गैप को फिल करने के लिए भी वो 317 का उसका गैप है तो वहां तक जा सकता है। और एक अप्रॉक्स सिमेट्रिकल ट्रायंगल का टारगेट भी वही आ रहा है। अब आते हैं IndusInd BANK. जो IndusInd BANK है उसने सिमेट्रिकल ट्रायंगुलर पैटर्न का ब्रेकडाउन दिया है। ADANI PORTS ने ब्रेकआउट दिया है, दो दिन सस्टेन कर चुका है, ये ब्रेकडाउन दे चुका है, दो दिन सस्टेन कर चुका है। तो सेल बिलो 426, 421, 416 तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। stop loss आपको 432 का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। निफ्टी पे आते हैं। Nifty bank Nifty guys clearly short है, थोड़ी अपमूव मिलती है कल intraday पे क्योंकि बहुत ज्यादा गिर चुका है, तो थोड़ा सा रिट्रेस करने की कोशिश करेगा। जब रिट्रेस करता है आपको पता है सेल ऑन राइज है, तो पर मैं आपको सलाह दूंगा निफ्टी 9150 के नीचे शॉर्ट है, 9070 और 8990 का टारगेट मेंटेन हो सकता है, वरना वहां तक जा सकता है। और बेसिकली मेरा जो लेवल है वो 8900 का तो है ही, जो मैं आप लोगों को पिछली अपनी वीडियोस में बता चुका हूँ। stop loss आपको मेंटेन करना है 9230 का। bank nifty की बात करें तो bank nifty भी क्लियरली शॉर्ट है, पर अभी तक अपने गैप को फिल नहीं करा, तो गैप का जो लेवल निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है 18,900 से लेके 18,750 का। ये गैप का जो लोअर लेवल है तो वहां तक जा सकता है। तो हल्का सा रिट्रेस करता है, अगर 50-60 रुपए का ऊपर रिट्रेस करता है, शॉर्ट करिए, stop loss आपको 19,140 का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। अब आते हैं गाइस हम एक OPTION STRATEGY पे। तो OPTION STRATEGY में लेकर आया हूँ, वो सिर्फ निफ्टी की लेकर आया हूँ। क्यों निफ्टी की लेकर आया हूँ गाइस? क्योंकि पर्टिकुलर bank nifty ने अभी तक अपने उस चैनल जो उसने गैप करा था उस गैप को फिल नहीं करा, तो हो सकता है कि वहां से वो रिट्रेस करने की कोशिश करे। बट intraday में जैसी ही मार्केट ओपन हुई वैसे ही निफ्टी ने अपने गैप को तोड़ दिया, उसी टाइम तोड़ दिया था एक मिनट के अंदर, और उसके बाद से उसके नीचे ही सस्टेन कर रहा है। सो गाइज वहां पर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि निफ्टी मुकाबले वीक है, थोड़ा सा भी हल्का सा ऊपर पुल बैक आता है, शॉर्ट करिए, trading कर रहा है। हमें निफ्टी की 21 मई की nine hundred and eleven, uh, ninety one hundred की पुट को बाय करके चलना है, जो कि अभी अराउंड 168 पे चल रही है। हल्का सा रिट्रेस करता है तो एक सौ पचास रुपए के आसपास मिलता है, तो बाय करके चलिएगा। टारगेट 210, 255 तक के हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। stop loss आपको 125 का मेंटेन करके रखना पड़ेगा क्लोजिंग बेसिस के अंदर। सो गाइज ये हमारा जो आज की वीडियो थी वो कंप्लीट हो गई। कल आप डेफिनेटली इन पर्टिकुलर stocks को ऑब्जर्व कर सकते हैं, वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। अगर इस पर्टिकुलर हमारे लेवल्स के अकॉर्डिंग ट्रेड करता है तो आप ट्रेड भी कर सकते हैं। सो गाइज आज हम लोगों ने अपने क्लाइंट्स को और अपने जो हमारे जो ट्रेनिंग मेंबर्स हैं, जिन लोगों को हम ट्रेन कर रहे हैं अपने कोर्स के थ्रू, उन लोगों को हमने bank nifty शॉर्ट की सलाह दी थी, तो आप देख सकते हैं डेफिनेटली वो अर्न करा होगा। आप 19,300 का पुट ऑप्शन भी देख सकते हैं जो आज की एक्सपायरी का है, जो हमने अराउंड 130 140 के आसपास बाय करवाया था। आई डोंट नो द मतलब प्राइस, uh, हमने किस प्राइस पे बाय करवाया था, और 260 तक वो पर्टिकुलर हाई गया था। सो, हमारे सारे टारगेट्स हमारे मेथड के अकॉर्डिंग चल रहे हैं। आईबुल हाउसिंग फाइनेंस आप देख सकते हैं कि हमने बोला था ब्रेकआउट है और आज भी 7.5% ऊपर गया था और एग्जैक्ट हमारे टारगेट को हिट करते ही वहां से वो नीचे आ गया था।
सो गाइस, ये हमारे साथ अगर आप बने रहेंगे, हमारे चैनल के साथ बने रहेंगे तो आप डेफिनेटली मार्केट पे स्टेबल रहेंगे और प्रॉफिट अर्न करते रहेंगे। तो इसी के साथ हमारे इस वीडियो को रेगुलर देखने के लिए, रेगुलर मार्केट में अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब आपको नीचे शो कर रहा होगा सब्सक्राइब का बटन, या फिर यहाँ पर आपको सब्सक्राइब का बटन शो कर रहा है, उसे क्लिक करके यहाँ पर बेल आइकन जरूर दबाइएगा कि जैसी मेरी वीडियो मार्केट के लिए आएगी तो आप सबसे पहले देख पाएंगे और अगले दिन ट्रेड ले पाएंगे। वीडियो को लाइक करिए अगर आपको वीडियो से फायदा हो रहा है, इन पर्टिकुलर ये जो मैं सीरीज बना के चल रहा हूँ आप लोगों के लिए, तो अगर फायदा हो रहा है तो मुझे बताइए और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि इसमें और मैं क्या अपडेट्स कर सकता हूँ, और कोई भी आप लोगों के लिए पर्टिकुलर डाउट है तो वो डाउट भी हमसे पूछ सकते हैं, तो वहाँ पर हम आप लोगों का रिप्लाई करने की ज़रूर कोशिश करेंगे। सो गाइस, इसी के साथ मैं shivansh bhasin वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Signing off.